गुडू मॉर्निंग विद्धेर्थी मित्रानू आज अपन यूजफू एन हार्मफूल मैक्रोबिज उपयुक्तव उपद्रवी सुष्मजू या प्रकर्नाची सुरुवात करना रहूत वाट इज मीन बाय मैक्रोबिज सुष्मजू मंज़ काई अपनला सुष्मजू पान्या साथी सुष्मजू अपनला सुष्मजू पान्या साथी सुष्मदर्शिकेचा वापर करवा लगतू मैनी मैक्रोबिज आर यूस्फूल तुस मंज़ अनेक सुष्मजू अपनला उप्योगेच पट सम मैक्रोबिज आर हर्मपूल पन काही सुष्मजू उपद्रवी क्यूआ हानी करकेच तर शुर्वातिला आपन यूस्फुल माइक्रोर्गेनिजम्स मन्जे उप्युक्त सुष्मजिवांच आप्भ्यास करना रहोत आप्भ्यासाला पहला उप्युक्त सुष्मजिव यूस्फुल माइक्रोर्गेनिजम्स लैक्टोबैसिलाए हाँ है लैक्टोबैसिलाए हाँ बैक्टेरिया मंझे जुवानोय जर आपनाला लैक्टो बैसिलाई चे अब्जर्वेशन मंझे निरिक्षन कराई चासल्यास ती कसे करताईल तर बागा बटर मिल्क मंझे ताक किवा योगर्ट मंझे दही ताक किवा दहयाचा थेम काच पट्टी वर घिवन सुष्मदर्शी के खाले चे निरिक्षन करताईल तर बागा अकुरुति दाकोल्या प्रमाने रेक्टेंगलर मंझे ताक कुरुति अकाराचे सुष्मजिव अपनास निरिक्षनास मिलितिल ये अईताक कुरुति सुष्मजिव मंझे लेक्टो बैसिलाई लेक्टो बैसिलाई हे विनोक्सी जिवान है असका because they can produce energy without the use of oxygen मन्जेज बागा oxygen शिवाए ते उर्जेची निर्मिती करता मनुन लेक्टोबैसीला हे विनोक्सी जिवान है हाव योगर्ट मेड फ्रोम मिल्क वाट एक्जेकली हैपन इन इस प्रोसेस दुदा पासुन दही कसे त्यार होते या प्रक्रियेट नेमके काई गड़ते याचा अब्यास अपन करू तुमालमा इते दही त्यार करताना दही की वाताक विर्जेन मनुन वाप्रलो जात दही की वाताक आमदे लेक्टोबैसीलाई चे जिवान होस्तात हे जिवानु दुदा तील लेक्टोज शरकरे चे लेक्टिक आमलात रुपांतर करतात दही क्टोबैसीलाई कनवाट लेक्टोज दही क्टोज शुगर इन्द मील्क इन्टो दही क्टिक एसीड एज रिजल्ट पी-ेच आप मील्क डिक्रिजेस मंजेज भगा दुदाचा सामू मंजे पी-ेच कमी होतो पी-ेच कीवा सामू मंजे ड्रावन अमल कीवा अमलारी मोजन्याचे एक काई त्याच विडि दुदाचील प्रतिनांचे कलतन कोयागलेशन होते मंजेज का होता प्रतिन घट्ट होता दस मिल्क प्रोटीन्स आर सेपरेटेड प्राम ओदर कॉंस्टिटुएन्ट अप मिल्क त्या मुल दुदाचील प्रतिने इतर घटका पासुन विगडि होता यालाच आपन दुदाचे धयात रुपांतर मन्तू लेक्टिक अमलामुल दायाला विशिष्टसा अमबट स्वादेतो सुर्टेस्ट लो पीयाच डिस्ट्रोई हरंपूल माइक्रोबीज प्रजेंट इन्द मिल्क सामुक मियासलेने दुदाचील इतर घातक जिवानुन्चा नाशोतो लेक्टो बैसिलाई जिवानुन्चे काही उपयोग अब्यस हुया युजेस अप लेक्टो बैसिलाई फर्स्ट प्रडॉक्शन अप मिल्क प्रडॉक्ट्स एक्जाम्पल बटर मिल्क योगर्ट मन्जेज बागा लेक्टो बैसिलाई जिवानुन सोपयोग दुग्द जन्य पदार्त तयार करने साथी होते उदार नार्त दही थाक Second, production of cedar, pickles of vegetables मंझेज बगा, cedar मंझे सपर्चन्द चरस त्याज वरोबर भाजन चिलोंची तयार करने साथी सुदा Lactobacillus जिवानुन सोपयोग होतो Production of wine and bread मंझेज बगा, मद्यार का निर्मिती साथी त्याज वरोबर काही प्रकार्ची पाउत तयार करने साथी सुदा Lactobacillus जिवानुन सोपयोग होते Production of leaf and foder, orphaned to domestic cattle मंझेज बगा, गुराना देवये चे अंबोन मंझेज जनावरांचा खाद्य तयार करने साथी सुदा Lactobacillus जिवानुन सोपयोग होते Production of probiotics मंझेज बगा, probiotics पदार्थ तयार करने साथी सुदा Lactobacillus जिवानुन सोपयोग होते जर पचंस समस्तेद बिगाड जाला क्यों अपच्छन जाल्यास, probiotics पदार्थ आपन खात्यू अता दही ताक हे आपन खावुशक्तो करन दही ताका मदे Lactobacillus जिवानु स्तात अनि हे जिवानु अन्न मारगातिल Clostridium सारक्या गात तक जिवानुना नस्ट करतात तर Lactobacillus जिवानु किती उद्योग अना चालना देतत बगा पहला उद्योग बगा दुख दजन्य पदार्थ निर्मिती करनारे उद्योग उदार्नारत बगा चीज लोनी तूप स्रिकंड मिटाई दुसरा बगा अन्न पदार्थ उद्योग जसे की सिडार बाजाची लोन्ची तिसरा बगा प्रोबायर्टी का उश्द तयार करनारे उद्योग चवता बगा गुरांचे कद्य तयार करनारे उद्योग पाटवा भगा मध्यारक निर्मीती किवा वाइन उद्ध्योगा मदे चलना देतत आने बेकर उत्पादन पाउ, बिसकेट गेक तैयर करने हसाटी लेक्टोबेसिलाई सोप्योतो एवड उद्ध्योगान्नल लेक्टोबेसिलाई जीवानू चलना देतत तर याटिकानी लेक्टो बैसिलाई जिवानू चाब्यास पूर्णो तो तर आज चाब्यास भगा How is yogurt made from milk? What exactly happened in this process? मंज़ेज भगा दुदा पासुन दही कसे त्यार करतात या प्रक्रेत नेमके काई गड़ते या प्रस्णाचे उत्तर लिया त्याज बरोबर लेक्टो बैसिलाई जिवानू चूपयो यूजे सब लेक्टो बैसिलाई या प्रस्णाचे ही उत्तर लिया धन्यवाद